हाय गाइस, तो देखिए अब आपका फर्स्ट ईयर का लास्ट इम्तिहान बचा है जो थोड़ा बहुत आपके लिए ड्रामेटिक हो सकता है। अब Microbiology एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर आपके back लगने के भी चांसेस रहते हैं अगर आप इसको ढंग से नहीं पढ़ के जाते तो। अब दूसरी बात है ये कि भाई ये सब्जेक्ट आपको लिटिल बिट टफ भी लगेगा, जैसे आपको साइकोलॉजी वगैरह है तो उससे आपको ये थोड़ा बहुत टफ लग सकता है। तो अपन इस टॉपिक की बात करते हैं। सबसे पहले तो हम इसमें सारे Important Questions जो है उनका डिस्कशन करेंगे। फिर मैंने अपनी एक स्ट्रेटजी यूज़ की थी जिससे मुझे काफ़ी बर्डन हल्का हो गया था, तो मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा। आगे देखिए कि अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है कुछ भी या फिर आपने, अ, कहीं lecture नहीं देखे हैं तो आपके पास lecture भी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, जो भी सारे important topic हैं उनके नोट्स भी बाकायदा आपको मिल जाएंगे। तो आपको इस, अ, Microbiology के लिए ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, जितना पॉसिबल होगा कि मैं आपको बहुत ही इसको एक सरल तरीके से करवा दूंगा। अब अपन बात करते हैं भाई अपने Microbiology के सारे Important Question की। तो देखिए फैक्ट टू फैक्ट बेसिस में आपके लिए सारी बातें करता हूँ कि भाई आपको अगर इस बार सबसे बड़ा क्वेश्चन प्रिपेयर करके जाना है तो वो है स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन। अब स्टेरिलाइजेशन डिसइंफेक्शन अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन आ सकता है। हो सकता है कि आपको वो ऑटोक्लेव, ऑटोक्लेव दे दे या फिर अलग से कुछ मेथड दे दे, जैसे कि वो, अ, हॉट या dry method, dry heat method, ठीक है, वो दे दें, पास्चुराइजेशन दे दें। तो प्लीज़ आपको मैं एक चीज़ बोलूँगा कि इस चैप्टर को स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन, इसको बहुत ही तगड़े तरीके से आप करके जाइए। अलग से जो मेथड दे रखे हैं जैसे कि ऑटोक्लेव, ऑटोक्लेव हो गया, पास्चुराइजेशन हो गया और ड्राई हीट मेथड है या फिर मॉइस्ट हीट मेथड है, टिंडलाइजेशन है, ठीक है, इनको आप ढंग से पढ़ के जाइएगा और इनको इसी के लिए प्रिपेयर कर लेना, साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स के लिए भी प्रिपेयर कर लेना। फिर आप बोलोगे कि शॉर्ट नोट्स इसमें से नहीं आया, ठीक है, तो प्लीज़ मैं आपको यहाँ पे बोल रहा हूँ कि ये चैप्टर पूरा ही इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा हर साल एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक रहता है, रहता है, रहता है और इस बार इसमें से पूरे क्वेश्चन आएंगे। आगे बात करते हैं अपन इंट्रोडक्शन वाली यूनिट से। तो प्लीज़ आप एक क्वेश्चन प्रिपेयर करिएगा कि Microbiology के नर्सिंग में क्या इंपॉर्टेंस है। और मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन कितना सिंपल है, आपके जो हर चैप्टर है उसकी हेडिंग्स बना बना के ही लिखना है आपको। ये समझ लीजिए कि भाई Microbiology का रोल नर्सेज को स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन समझने में हेल्प करता है, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट, अ, समझने में हेल्प करता है, जो भी, अ, एसिड फास्ट स्टेनिंग वगैरह जो भी स्टेनिंग के मेथड है या फिर बैक्टीरिया वायरस की जांच करनी है उसके, अ, उसकी जांच में मदद करता है। तो मतलब आप ओवरऑल जो आपके चैप्टर की हेडिंग्स है ना उन उनको बना करके आप रोल ऑफ नर्स लिख सकते हो और ये क्वेश्चन आता भी है। आगे कोच पोस्टुलेट अलग से पूछता है तो प्लीज़ इसको अलग से प्रिपेयर कर लेना, आपकी बुक में कहीं दिया हुआ नहीं मिल सकता।
और Microbiology के प्रिंसिपल क्या होते हैं ये भी आपको ढंग से चार नंबर में प्रिपेयर करना है। ये तीनों शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में आने के चांसेस ज़्यादा हैं और ये डिसइंफेक्शन और स्टेरिलाइजेशन बड़ा क्वेश्चन आएगा, इसमें से भी पार्ट होके आ सकते हैं। फिर आप बोलोगे कि डायरेक्ट नहीं आए तो प्लीज़ मैं आपको बोलूँगा कि ये पूरा चैप्टर पढ़िएगा स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन। आगे एक यूनिट की बात करते हैं, थर्ड यूनिट। अब जिसके अंदर देखिए एनाटॉमी, अब देखो, अब जितने आपने पे, पेपर देखे ये तो हवा लग गई होगी कि भाई कहीं से भी कुछ भी सब्जेक्ट का उठ के आ जाता है। तो एक ब्लड कंपोजिशन और लिम्फ, ये भी आपके माइक्रो का हिस्सा है, है ना, तो आप प्लीज़ इसको भी कर लेना। आगे मैं आपको सजेस्ट करूंगा एसिड फास्ट स्टेनिंग ढंग से करके जाना है। बैक्टीरिया की शेप और साइज जो आपने ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ में बैक्टीरिया पढ़ा है ना, तो प्लीज़ आज उसको एक बार रिवाइज कर लेना, कहीं से भी शेप और डायग्राम देख के आ जाना। हैंगिंग ड्रॉप मेथड नाम करके एक एक्सपेरिमेंट है छोटा सा, तो प्लीज़ इसको आप एक बार ओवरव्यू कर लेना क्या होता है। हो सकता है कि चार नंबर में आ जाए, क्योंकि अभी मैं जब आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा जिसमें आपका बहुत बड़ा बर्डन कम होगा, तो उसमें आपको इन टॉपिक को थोड़ा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। आगे एसेप्सिस, एसेप्सिस में मेडिकल सर्जिकल एसेप्सिस के साथ जो आपने नर्सिंग फंडामेंटल में पढ़ा है वो तो आएगा, मेडिकल सर्जिकल एसेप्सिस वहाँ से जो पढ़ा है वो सारा अप्लाई करना है। साथ ही साथ प्लीज़ हैंड वॉशिंग के step, this is very important, hand washing के स्टेप यहाँ मैं लिख रहा हूँ, हैंड वॉशिंग के स्टेप उनको याद करके जाइएगा। बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट पे पूरा आठ नंबर का एक क्वेश्चन आ सकता है। H A I hospital acquired infection या नोजोकोमियल इन्फेक्शन, इस पे क्वेश्चन आएगा चार या आठ नंबर का। आगे बात करते हैं इम्यूनिटी। इम्यूनिटी जो भी आपने चाहे एना फिजियो में पढ़ी हो, चाहे नर्सिंग फाउंडेशन में पढ़ी हो, बायोकेमिस्ट्री में पढ़ी हो, वही वाली इम्यूनिटी यहाँ भी आती है, तो प्लीज़ इसको प्रिपेयर करिएगा। आपका मैं एक बर्डन कम कर देता हूँ कि आप ये जो पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म नाम करके यूनिट है, जो बैक्टीरियोलॉजी है, वायरोलॉजी है, प्लीज़ उसको पूरा मत पढ़िए। हुआ क्या था, मैं आपको एक फंडा बताता हूँ कि जब हमने Microbiology का पेपर दिया था तो हमने ये पूरी यूनिट पढ़ी ही नहीं, हमने बाकी सारी यूनिट बहुत अच्छे से पढ़ ली, क्योंकि भाई सात क्वेश्चन आते हैं, लगभग सात या छः क्वेश्चन आएंगे, उसमें से आपको पाँच करने हैं, तो एक इस चैप्टर का आएगा और वो मैं छोड़ दूंगा, बाकी मैं सारे कर लूँगा, क्योंकि मैं इसमें कितना भी पढ़ लूँ कितना भी पढ़ लूँ भाई कोई क्वेश्चन रिपीट ही नहीं होता इसमें से। सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं, आता है तो बस कैंडिडियासिस और रोडेंट और आर्थ्रोपोड बॉर्न इन्फेक्शन है जो शॉर्ट नोट्स में आता है, तो वो मैं अलग से तैयार कर लूँगा, बाकी इस पूरी यूनिट का हेडेक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक टॉपर हो, टॉपर बनना चाहते हो तो पढ़ो, मैं आपको ना नहीं बोलूँगा, बट प्लीज़ इसका हेडेक मत लो, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा है टाइम कंज्यूम होगा। उससे उसके अलावा आप है ना इन इन चीज़ों पे फोकस करो ना भाई, इन चीज़ों पर फोकस करो ताकि आपका बाकी पेपर अच्छा हो। अब जैसे मैं अपने Microbiology का पेपर बताता हूँ, भाई मेरे पाँच क्वेश्चन आए थे तो मैंने चार तो बहुत अच्छे से किए। अब हुआ क्या उस टाइम पे, इसी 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 से ही दो आ गए क्वेश्चन, इसी यूनिट से दो क्वेश्चन आ गए। तो मैंने जो मुझे ठीक से आता था थोड़ा बहुत ये, तो उसको किया। अब उसको किया तो बस वो थोड़ा ठीक गया, बहुत अच्छा नहीं गया, ठीक गया। तो दिक्कत ये थी। अब वो लक बाय लक बाई लक की बात है। आगे एक मैं चीज़ बता दूँ कि role of nurse in sample collection होता क्या है कि अभी रिसेंटली यूनिवर्सिटी क्लिनिकल चीज़ों पे बहुत फोकस कर रही है, ठीक है, क्लिनिकल चीज़ों पे फोकस कर रही है। तो जैसे आप भाई हॉस्पिटल में गए, आपने सैंपल वैम्पल लिया, तो आप दो तीन वाइल लेते हो, ई डी टी ए वाइल लेते हो, कभी बायोकेमिस्ट्री की वाइल लेते हो, ठीक है, तो प्लीज़ कभी हेमेटोलॉजी की वाइल लेते हो, तो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। आगे आपने वैक्सीन भी लगाई है, तो वैक्सीन और सेरा नाम से क्वेश्चन आएगा। कोल्ड चेन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वैक्सीन से भी, तो वैक्सीन कोल्ड चेन जरूर पढ़ के जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ इम्यूनाइजेशन शेड्यूल आपको पूरा मुंह पे याद होना चाहिए, this is very important. Immunization schedule, इसके भी आठ नंबर में आने के चांसेस रहते हैं। आगे एक टॉपिक है एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स या एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन, ये भी इंपॉर्टेंट है, आठ नंबर में आएगा। एनाफाइलैक्सिस की बात करते हैं, चार नंबर में शॉर्ट नोट्स आने के चांसेस हैं। साथ ही साथ प्लीज़ हाइपर सेंसिटिविटी का क्लासिफिकेशन जरूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि एनाफाइलैक्सिस इसी का पार्ट है, तो इसका क्लासिफिकेशन ही पूछ लेते हैं। मतलब मान लो कि हाइपर सेंसिटिविटी पूछ लिया, एनाफाइलैक्सिस ना पूछ के, या एनाफाइलैक्सिस पूछेगा, तो प्लीज़ यहाँ पे इस क्वेश्चन को अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो एटलीस्ट इसका क्लासिफिकेशन ढंग से देख लेना। अब मैं आपको एक चीज़ें सजेस्ट करता हूँ कि आपको आ, किस किस टाइप से ओवरऑल प्रिपरेशन करनी है। तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया कि भाई आपकी ये जो पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है इसकी यूनिट को आप साइड में रख दीजिए, बाकी सारी यूनिट को जो मैंने ये क्वेश्चंस बताए इनको ढंग से करिए, और बाकी कुछ क्वेश्चंस अगर बचे हैं तो उनको भी आप कर लीजिए, जैसे ग्राम स्टेनिंग वगैरह है तो उनको कर लीजिए, ताकि आपका इधर का लोड ख़त्म नहीं रहेगा, है ना। आगे जैसे देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं, एक बार मैं पुराने पेपरों पे ले जाता हूँ। पहले क्या होता था भाई कि पेपर आते थे ऐसे शॉर्ट नोट्स ही शॉर्ट नोट्स आते थे, तो अब देखो यहाँ पे तो ऑप्शन भी बहुत सारे हैं करने के, ठीक है, और हो भी जाते थे आराम से। एक क्वेश्चन उसका आता था जिससे हम कर लेते थे। अब जैसे कि मलेरिया वलेरिया के साइकिल आ गए, या फिर पूरा वो आ गया, डेंगू आ गया, मैं वही बैक्टीरियोलॉजी वायरोलॉजी की बात कर रहा हूँ, तो अपन को इतना नहीं आता भाई, ठीक है। अब ना मैंने किया था एक, अब यूनिवर्सिटी ने पैटर्न चेंज किया है, पैटर्न चेंज करके वो क्या कर रही है कि बड़े बड़े क्वेश्चन तो दे रही है। अब जैसे देखिए ये पेपर है ना, तो इसमें पूरा मलेरिया का साइकिल पूछ लिया, ठीक है, और साथ ही साथ अब इस क्वेश्चन को आप छोड़ दो भले, बाकी ये क्वेश्चन आप कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। अब दिक्कत आपको बस इसी क्वेश्चन में आ सकती है। अब आप में से कुछ बच्चे होंगे जो ये पूछेंगे कि सर खाली हमें ये फिल इन द ब्लैंक्स ही करना है क्या, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा प्लीज़ ये है ना बहुत ज़्यादा नंबर कैरी करते हैं, चार चार नंबर कैरी करते हैं, तो आप जिस भी आंसर को लिख रहे हो उसको एटलीस्ट चार से पाँच लाइन में एक्सप्लेन करके आइएगा। वैसे तो मैंने देखा है कि लोग जो एक्सप्लेन नहीं करके आए उनके भी बराबर ही नंबर आए, बट प्लीज़ आप रिस्क मत लीजिए, ये आपकी कॉपी को अट्रैक्टिव बनाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ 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 आप इनको एक्सप्लेन कर देना, ऐसे कोई रिस्क वाली बात नहीं है।
कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा अभी तक Microbiology में, तो उनके लिए है कि आपकी पूरी Microbiology का revision हमारे वीडियोज़ में मिल जाएगा, वेदांत के वीडियो में मिल जाएगा, और बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही बेटर नोट्स के साथ। जैसे देखिए hypersensitive immunity, vaccination, antibodies, coldchain, ठीक है, और सारे टॉपिक भाई, सारे टॉपिक जो Microbiology में हैं, लगभग लगभग सारे टॉपिक हमारे कवर हो चुके हैं यहाँ पे इन वीडियोज़ में। स्टेरिलाइजेशन, डिसइंफेक्शन देख लो भाई, ठीक है। अब फिर आप, अब मतलब आप देखिए खाली इस Important Questions के भरोसे हो ना, तो कम से कम इन वीडियोज़ को भी देख लो, ठीक है, क्योंकि इनसे भी बहुत फ़ायदा होगा। और आप इनका अब स्क्रीनशॉट ले लो भले, जैसे आपके कवर हो जाए। बाकी कुछ मैं आपको चीज़ें बता दूं कि भाई Microbiology का पेपर हमेशा आपका बहुत अच्छा जाएगा, ऐसे कम चांसेस रहते हैं, बट आपका एवरेज जाएगा, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है अगर आप इन चीज़ों को पढ़ लेते हो तो, क्योंकि इन चीज़ों का एटलीस्ट आपको डेफिनेशंस वगैरह तो पढ़ ही लेनी है भाई। और इन सबको पढ़ने के लिए मैंने आपको एक बहुत ही बेटर चीज़ बताई है कि आप गूगल के इमेजेस में या डायरेक्ट गूगल पे सर्च करके इनके नोट्स ले सकते हो, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। बाकी आपको सारे वीडियोज़ हैं वो मिल जाएंगे, और आई होप आपका एग्ज़ाम ये अच्छा हो, अच्छे से पेपर दीजिए और अपने प्रीवियस नॉलेज का यूज कीजिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है भाई कि, अ, जो मैं बताऊं वो हंड्रेड परसेंट, ठीक है, आपको ठीक है कि पचास परसेंट के बाहर सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट के करीब मिल जाएगा, इतना मिल जाएगा कि एटलीस्ट आपके back नहीं लगी, क्योंकि एक दिन पहले इतना हो रहा है बहुत बड़ी बात है, ठीक है। बाकी अगर अपन जाने तो भाई देखिए आपने कभी ना कभी पूरे साल में पढ़ी है ना, और नहीं पढ़ी है तो फिर आप पढ़ लो, आपके पास वीडियोस पड़े हैं, ठीक है। तो देखिए भाई ये आपका एग्ज़ाम हो जाए तो आप फिर भी हमारे साथ बने रहिएगा, मैं आपके लिए बहुत सारे ट्रिक्स वगैरह लेके आऊँगा। हालांकि इस बार मेरे पास बहुत कम टाइम था तो मैं आपके सामने सारी ट्रिक्स लेके नहीं आ पाया। बाकी आगे के लेक्चर्स में, वीडियोस में मैं बहुत सारे ऐसे वीडियोस लेके आऊँगा जो आपका करिकुलम, आपका सिलेबस बहुत ज़्यादा ईजी कर देंगे। तो thank you so much for watching this video.